आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज हम गोखरू की चर्चा करेंगे। Tribulus_terrestris zygophyllaceae का ये सुंदर प्लांट है और क्रीपिंग अवस्था में आप इसको देख पा रहे होंगे कि किस तरह से ग्राउंड पे डिफ्यूज्ड फैला हुआ है। इसके आप साथियों सुंदर येलो कलर के इसके फूल देख रहे हैं और इसके फ्रूट भी आप देख पा रहे होंगे, स्पाइनी इसके फ्रूट्स हैं और पूरा प्लांट का औषधीय उपयोग में हम लोग लाते हैं। इसका पंचांग बना लेते हैं, सुखाकर पंचांग बना लेते हैं। पाउडर की फॉर्म में आप इसको ग्लास कंटेनर में बनाने के बाद छः महीने तक आसानी से रख सकते हैं। मित्रों, ये किडनी डिसऑर्डर्स की रामबाण औषधि है। यूरोलिथियासिस की समस्या हो, किडनी स्टोन हो या फिर किसी भी यूरिनोजेनाइटल सिस्टम के अंदर कोई भी सूजन हो, इन्फ्लामेशन हो, उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। साथियों, वंडरफुल इसका इफ़ेक्ट होता है और सेफ भी है। किस प्रकार से आप इसको ले सकते हैं, इसके सुंदर फूल आप देख पा रहे होंगे। अगर बाल उड़ गए हैं या फिर स्कैल्प के ऊपर कोई इन्फेक्शन हो गया था उसके कारण ऐसा हुआ है, या मेटाबॉलिज्म के डिसरेगुलेशन के कारण हुआ है और गंजपन की अगर समस्या बन गई है तो इसके फूल का ये जो एपिकल पोर्शन देख रहे हैं, इसके साथ आप पत्र भी ले सकते हैं। तिल के साथ पेस्ट बनाइए और घी मिलाकर आप लगा दीजिए। आप देखेंगे कि एक महीने के अंदर उड़े हुए बाल फिर से आ जाते हैं। गंजपन की समस्या को पूरी तरह से ठीक करता है। साथ ही साथ अगर ये पित्त की प्रकृति के लंबे समय से बढ़ने के कारण हुआ है तो आप इसको पूरे प्लांट के पंचांग का क्वाथ भी पीते रहिए, healing बहुत अच्छी हो जाती है। मित्रों, अगर वाजीकरण के लिए उपयोग करना है, शरीर के जनन अंगों की वीकनेस अगर हो गई है उसको दूर करना है, तो आप इसके जो फ्रूट देख रहे हैं इसको दूध में पकाकर दूध को पीना चाहिए। आप देखेंगे कि सभी प्रकार का पोषण देते हुए जनन अंगों की वीकनेस को दूर करता है। आसानी से अच्छा नेचुरल एफ्रोडाइसिक का ये कार्य करता है। सेमिनल वीकनेस किसी भी प्रकार की हो उसको ये ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, बांझपन की समस्या है तो उसको भी दूर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, समस्त प्लांट का पंचांग का क्वाथ बनाकर और शहद मिलाकर सेवन कीजिए। सभी प्रकार के बांझपन की समस्या को ठीक करता है। फीमेल हार्मोन को रेगुलेट करते हुए गर्भाशय का शोधन करता है और गर्भाशय के शोधन के बाद बांझपन की समस्या को आसानी से ठीक करता है। साथियों, अस्थमा की अगर समस्या है तो आप इसके पंचांग का क्वाथ पीजिए।
आसानी से अस्थमा की समस्या को भी दूर करता है। और अधिक अगर लंग्स भी वीक हैं तो उसकी समस्या के लिए आप उसके क्वाथ में दो ग्राम अश्वगंधा चूर्ण भी मिला सकते हैं। धीरे धीरे आप देखेंगे अस्थमा की समस्या तो दूर हो ही जाती है, साथ ही साथ लंग्स को भी ताकत मिलती है, लंग्स की मजबूत हो जाते हैं। मित्रों, अगर आमवात है, संधिवात है, ज्वाइंट पेन है शरीर में, या फिर रिब्स केज में, या फिर कमर में दर्द रहता है, ऐसी अगर समस्या है तो आप इसके क्वाथ में दो ग्राम सूंठ पाउडर मिलाकर सेवन कीजिए। आप देखेंगे कि सभी प्रकार की वात डिसऑर्डर्स दूर हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं। मित्रों, पेशाब नहीं आ रहा है या फिर पेशाब आने में समस्या होती है या प्रोस्टेट बढ़ गया है, प्रोस्टेट ग्लैंड अगर बढ़ गया है, ऐसी भी अगर समस्या है या प्रमेह की समस्या है तो उसको भी दूर करने के लिए आप इसका क्वाथ बनाकर सेवन कीजिए। आसानी से इस प्रकार की समस्याएं भी ठीक हो जाती हैं। कॉन्स्टिपेशन को दूर करते हुए डाइजेस्टिव कंप्लेंट्स को ठीक करने का कार्य करता है। किडनी, लीवर, लंग्स, इन सब के रेमिडिएशन में बहुत अच्छा कार्य करते हुए साथियों मोटापे को बढ़ने नहीं देता है और हाइपरटेंशन की समस्या को भी ये ठीक करता है। मूल रूप से शरीर का शोधन करता है, हॉर्मोन्स को रेगुलेट रखता है, बैलेंस रखता है, फर्टिलिटी को बढ़ाने का कार्य करता है। और जब इस प्रकार के कॉम्प्रिहेंसिव इसके इफ़ेक्ट आप body पे देखेंगे तो अच्छी जीवनी शक्ति को बढ़ाने का कार्य करता है। भूख नहीं लग रही होती है तो अच्छी भूख भी इसके सेवन के बाद हमें लगती है। काफ़ी अच्छा ये प्लांट है और इसके साथ साथ ये सेफ भी है। आप इसको जिस भी अवस्था में आप देख पा रहे होंगे इस तरह से ये फैलता हुआ जाता है और ये इतना शार्प होता है इसका फ्रूट, ये पंक्चर भी कर देता है, तो पैरों में भी लग जाता है। तो इसको आप सावधानी से हार्वेस्ट करके सुखा के पूरे प्लांट को आप ले सकते हैं, इसका चूर्ण बना के आप रख सकते हैं। गमले में भी अगर आप इसको लगाएंगे तो आसानी से लग जाएगा। इसका एक ट्विग आप यहाँ से निकाल सकते हैं और उसको आप आसानी से गमलों में लगा सकते हैं। अच्छी स्वास्थ्य के लिए आप इसको घरों में गमलों में संरक्षित कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे ईमेल के माध्यम से या कमेंट के माध्यम से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, पंचांग का मतलब होता है होल प्लांट, जिसमें इसके फ्रूट्स भी आ जाते हैं, roots भी आ जाता है, stem भी आ जाता है, leaves भी आ जाते हैं। तो इस प्रकार से पंचांग का मतलब है पूरा प्लांट आपको, जैसे कि ये पूरा आप एक देख पा रहे हैं, इसमें leaves भी हैं, stem भी है, फ्रूट्स भी हैं, इसके roots भी आ जाएंगे, फ्लावर्स भी आ जाएंगे। तो पंचांग का मतलब है पूरा प्लांट आप सुखा लीजिए और इसका चूर्ण बना लीजिए। आप अच्छे स्वास्थ्य के लिए इसको कांच के कंटेनर में संरक्षित करेंगे तो बहुत अच्छा परिणाम आता है। कल सुबह फिर साढ़े छः बजे एक नए प्लांट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।